व्यावसायिक संगठनों के प्रारूप में आपने पहला जो एकाकी स्वामित्व यानी सोल प्रोपराइटरशिप के बारे में जाना है। आइए हम आगे बढ़ते हैं और आज जो दूसरा प्रारूप है वो देखते हैं कि वह क्या है। और जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो दूसरा प्रारूप जिसके बारे में अब हम डिस्कस करने वाले हैं वो है साझेदारी, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं पार्टनरशिप। अब सबसे पहली बात कि साझेदारी कहाँ से उत्पन्न हुई और इसकी उत्पन्न होने का क्या कारण था। आप जैसे कि एक जनरल कॉन्सेप्ट जानते हैं कि कोई भी जब नई व्यवस्था जन्म लेती है तो उसके पीछे कुछ कारण होते हैं। अब वो कारण क्या होते हैं? वो कारण होते हैं कि जो पुरानी व्यवस्था है उनमें जब कोई दोष सामने आने लगते हैं और उन दोषों को हल करने के लिए या उन दोषों के निवारण के लिए एक नई व्यवस्था को सामने लाया जाता है। हम इसे एक अच्छे उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति है, उसने कोई अपना सोल प्रोपराइटरशिप या एकल स्वामित्व वाला व्यवसाय उसने शुरू किया, लेकिन धीरे से क्या हुआ, उसके व्यवसाय में बढ़ोतरी हुई। तब उसने क्या किया, अपने लिए एम्प्लॉयज़ रख लिए वैतनिक तौर पर, मतलब उनको वह कार्य करने के लिए पैसे देने लगा। अब क्या हो रहा है, व्यवसाय आगे बढ़ रहा है। अब आप क्या देख रहे हैं कि मान लीजिए उस व्यवसायी ने एक व्यक्ति को एज ए एम्प्लॉय अपने अंडर रख लिया, वैतनिक तौर पर उसे हर महीने कुछ वेतन देता है कार्य करने के लिए। अभी भी लेकिन वही स्वामी है, वही सारे दायित्वों का निर्वहन करेगा, उसी के ऊपर सारी जिम्मेदारियां हैं। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, अब उसके जो व्यवसाय है वो और बढ़ने लगा। तो अब इसमें क्या हुआ, अब एक केवल व्यक्ति से काम नहीं चल रहा, अब दो तीन व्यक्तियों को और रख लिया गया। अब इससे क्या हुआ, व्यवसाय पर क्या होने लगा, व्यवसाय तो बढ़ रहा है लेकिन व्यवसायी पर बोझ बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि किसकी पूंजी का बोझ बढ़ रहा है। अब जैसे व्यवसाय बढ़ेगा तो उसके लिए पूंजी की आवश्यकता होगी। तो एक व्यक्ति, मान लीजिए वो व्यवसायी इन सारी पूंजी को वहन करने के लिए उसे मुश्किल जा रही है, वो ये सोच रहा है कि मैं इन सारी जितनी भी दायित्व हैं उनको अकेला पूरा नहीं कर सकता, लेकिन चूंकि व्यवसाय बढ़ रहा है, उससे लाभ प्राप्त हो रहा है, तो उसके लिए अब क्या चाहिए उसको, उनको ऐसे व्यक्तियों की आवश्यकता होगी जो कि साझेदार बने। अब ये साझेदार कौन होंगे? साझेदार वो व्यक्ति होंगे जो कि उस व्यवसाय में अपनी पूंजी को लगाएंगे। तो क्या करेगा वो व्यक्ति, एक या एक से अधिक व्यक्तियों का चयन करेगा जो उसके व्यवसाय में अपनी पूंजी लगाए। अब ये जो साझेदार बनेंगे, ये जो साझेदार होंगे, उस व्यवसाय के सर्व लाभ, हानि और सभी दायित्वों के लिए जिम्मेदार होंगे। तो बच्चों, इस तरीके से हमने जाना कि जो साझेदारी का कॉन्सेप्ट है या पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट है वो सामने आया।
अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि साझेदारी का अर्थ क्या है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि साझेदारी क्या होता है, इसमें दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी व्यवसाय को एक साथ करने के लिए तैयार होते हैं और उसकी लाभ हानि के साथ साथ अन्य दायित्वों का भी वहन करते हैं। आइए इसके साथ अब हम क्या करते हैं, कुछ परिभाषाओं को देखते हैं। आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें पहली परिभाषा है भारतीय साझेदारी अधिनियम सन 1932 की धारा चार के अनुसार साझेदारी उन व्यक्तियों का पारस्परिक संबंध है जो उन सबके द्वारा या उन सबकी ओर से किसी एक साझेदार द्वारा संचालित व्यापार का लाभ आपस में बांटने के लिए सहमत होते हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, एक और परिभाषा देखते हैं। इसमें ये जो परिभाषा दी गई है वो डॉक्टर विलियम आर स्प्रिगल द्वारा दी गई है। उनके शब्दों में साझेदारी में दो या दो से अधिक सदस्य होते हैं, जिनमें से प्रत्येक साझेदार उसके दायित्वों के लिए उत्तरदायी होता है। प्रत्येक साझेदार अपने कार्यों से दूसरे साझेदार को बाध्य करता है और साझेदारी को निजी संपत्तियों को फर्म के ऋणों के भुगतान के लिए प्रयोग किया जा सकता है। तो बच्चों, इससे अगर हम निष्कर्ष निकालें तो इन दो परिभाषाओं से आप ये समझ सकते हैं कि देखिए बच्चों, कुछ चीज़ें हैं अगर हम पॉइंट वाइज समझें। पहली चीज़ साझेदारी में कहता है कि दो या दो से अधिक व्यक्ति होने चाहिए। दूसरी चीज़ कह रहा है कि ये जो व्यक्ति हैं वह अपने मन से यानी खुद स्वयं स्वयं की इच्छा से साझेदारी करने के लिए तैयार होने चाहिए। ये लोग साझेदार होने के बाद उस जो व्यवसाय है उसको संचालित करने के लिए जो दायित्व तो होते हैं उनके लिए जिम्मेदार होते हैं। ये साझेदार क्या होते हैं, जो लाभ प्राप्त होता है उसको आपस में बांटते हैं। लेकिन हानि के विषय में ये ज़रूरी नहीं कि ये सब हानि को भी बांटेंगे, ठीक है। हानि कभी-कभी किसी एक साझेदार को ही लेनी पड़ती है, वो उनके द्वारा जब कानूनी या वैधानिक रूप से साझेदारी तय होती है उसके अंतर्गत जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है वो उसमें लिखित कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से वे चलते हैं, ठीक है। और अंतिम में अगर हम देखें तो जो ये साझेदार होते हैं ये जो होते हैं अपने अपने दायित्वों का निर्वहन करते हैं अपने अपनी कार्यकुशलता के अनुसार या अपने कौशल के अनुसार। कुछ इसमें से हम ऐसा भी समझ सकते हैं कि जो साझेदार होते हैं या साझेदारी के सदस्य होते हैं उनमें कुछ सदस्य क्या हो जाएंगे, वो फर्म में नियंत्रणकर्ता बन जाएंगे, कुछ प्रबंधक बन जाएंगे, कुछ सुपरवाइज़र का काम करने लग जाएंगे। तो वो अपनी कौशल और कुशलता के अनुसार और अपनी इच्छा के अनुसार अपने कार्यों को ले लेंगे और अपने जो दायित्व हैं साझेदारी के वो अपने दायित्वों का निर्वहन करेंगे।
तो बच्चों, इस तरीके से हमने साझेदारी के कॉन्सेप्ट को, उसके अर्थ यानी उसकी मीनिंग को और उसकी परिभाषा को जाना। आइए हम जानते हैं कि साझेदारी की विशेषताएँ क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, साझेदारी की विशेषताओं को दो भागों में बांटा गया है। एक भाग है वैधानिक लक्षण और एक भाग है सामान्य लक्षण। जो वैधानिक लक्षण है, मतलब सारी चीज़ें उसमें लीगल ऐड होगी, मतलब जितने भी वैधानिक चीज़ें होंगी उसको इसमें उपयोग में लाया जाएगा या उस हिसाब से उसको समझा जाएगा। तो आइए देखते हैं कि वैधानिक लक्षण क्या हैं। वैधानिक लक्षण आप देख रहे हैं, इसमें पहला लक्षण है एक से अधिक व्यक्ति। देखिए बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी साझेदारी के लिए या पार्टनरशिप के लिए एक व्यक्ति ही काफ़ी नहीं होता, दो या दो से अधिक व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। और, और दूसरी बात क्या है कि ये जो साझेदारी होगी, इसमें जो साझेदार होंगे वो अपनी इच्छा से साझेदारी के दायित्व को ग्रहण करेंगे। इसमें एक अधिनियम है, वह है अधिनियम 1956 यानी 1956 के अनुसार जो साझेदारी फर्म है उसमें साझेदारों की जो संख्या होगी वो 20 से अधिक नहीं होगी। साथ ही साथ अगर बैंकों में अगर ये संख्या देखें तो वह 10 से अधिक नहीं होनी चाहिए। हम अगले लक्षण की ओर बढ़ते हैं। अगला लक्षण हमारा है अनुबंधीय लक्षण। अनुबंधीय, जैसे कि मैंने कॉन्ट्रैक्ट में कहा था कि ये जो साझेदारी होती है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होती है कि इस साझेदारी में पहले से निश्चित कर लिया जाता है कि कौन सा साझेदार का कितना परसेंट होगा और वह इस साझेदारी के लिए प्रिपेयर है कि नहीं या तैयार है कि नहीं, उसके बाद ही अनुबंधी रूप से ये संबंध स्थापित होता है। हम तीसरे लक्षण की ओर बढ़ते हैं। तीसरा लक्षण कहता है वैध व्यवसाय का पाया जाना। अब कोई भी साझेदारी व्यवसाय तभी प्रारंभ होना चाहिए जब वो व्यवसाय वैध हो। कोई भी अवैध व्यवसाय की साझेदारी को सही नहीं माना जाता। एक्चुअल बेसिस पे देखें तो कोई भी अवैध व्यवसाय जो है समाज के लिए उचित नहीं है, तो अवैध व्यवसाय को यहाँ पर लागू नहीं किया जाएगा वैधानिक लक्षण में। इसका जो चौथा हम बिंदु देख रहे हैं, चौथा बिंदु है लाभ अर्जित करना लक्ष्य है। किसी भी व्यवसाय का लक्ष्य होता है लाभ को अर्जित करना, ठीक है। अब ये जो अर्जित लाभ होते हैं वो साझेदारों के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट यानी अनुबंध बनता है उसके अनुसार ये लाभ को डिवाइड किया जाता है या हस्तांतरित किया जाता है या उनमें बांटा जाता है, ठीक है। लेकिन हानि के विषय में ऐसा नहीं होता। हानि अगर कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि वो डिवाइड होगा या बांटा जाएगा तो वो बटेगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो कम से कम एक व्यक्ति ऐसा होना चाहिए जो उन हानियों के दायित्वों को वहन करे। अगला जो अब बिंदु या लक्षण हम देखेंगे वैधानिक लक्षण, वो है एजेंसी संबंध।
एजेंसी संबंध क्या होता है बच्चों? जो साझेदार होता है और फर्म होता है, उनके बीच में कैसा संबंध होता है? मालिक और एजेंट का संबंध होता है, ठीक है। जो प्रत्येक साझेदार होता है वो एक मालिक की तरह भी कार्य करता है और एक एजेंट की तरह भी कार्य करता है। जो फर्म है वो मालिक है और जो साझेदार है वो एक एजेंट है, लेकिन फर्म खुद तो काम नहीं कर सकती, फर्म को चलाने के लिए साझेदारों की आवश्यकता होती है। तो ये साझेदार जो होते हैं मालिकाना हक रखते हैं और वो फर्म को चलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं और उनके पास सारे दायित्व होते हैं कि वो इस फर्म को किस तरीके से चलाए। तो एजेंसी संबंध जो वैधानिक लक्षण का पांचवा लक्षण था वो इस प्रकार आपने समझा। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या किया कि साझेदारों की विशेषताओं में जो पहला भाग था वैधानिक लक्षण, हमने उसको जाना। आइए अब हम देखते हैं कि इनमें सामान्य लक्षण क्या-क्या हैं। सामान्य लक्षण अगर हम देखें तो इसमें पहला है वो है सामान्य प्रबंध। इसमें क्या होता है, सामान्य प्रबंध में हम देखते हैं एक व्यवसाय में तीन से चार लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। अब उस व्यवसाय के प्रबंध में अगर किसी समस्या या किसी बिंदु पर कोई डिस्कशन होना है या उस पर कोई निर्णय लिया जाना है तो क्या होगा, उसमें सभी साझेदारों का संलग्न होना ज़रूरी है। ये सामान्य प्रबंध है। और जो उसके ऊपर डिसीजन लिया जाएगा या निर्णय लिया जाएगा वो इन सभी साझेदारों की सहमति से लिया जाएगा या उनसे डिस्कशन करने के बाद लिया जाएगा या चर्चा करने के बाद लिया जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, कुछ व्यवसाय में जो मुख्य व्यवसायी होता है उसके ऊपर वह निर्णय के लिए छोड़ दिया जाता है। उसमें क्या होता है, जो बाकी साझेदार रहते हैं उनकी सहमति रहती है कि भाई आप जो भी निर्णय लोगे इस व्यवसाय के लिए वो उचित होगा। तो इस तरह के जो लक्षण होते हैं या जो इस तरह के कार्य होते हैं वो सामान्य प्रबंध में पाए जाते हैं। जो नेक्स्ट बिंदु है वो है असीमित दायित्व, ठीक है। असीमित दायित्व क्या चीज़ के होंगे? जो व्यवसाय है उनमें जो असीमित दायित्व होते हैं वो ऋणों के भुगतान के लिए होते हैं। इसमें क्या होता है, जो साझेदार होते हैं वो ऋणों के भुगतान के लिए क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे कि मैंने आपको एक परिभाषा में भी बताया था कि जो सभी साझेदार होंगे वो अपने कार्यों के द्वारा अन्य साझेदारों को क्या कर सकते हैं, उन पर प्रेशर डाल सकते हैं कि इन ऋणों का वहन करें। प्रेशर इन द सेंस कि जो सभी साझेदार होंगे केवल उनकी व्यावसायिक जो निधि है वो नहीं लगती उन ऋणों को भुगतान के लिए, अपितु उसके अलावा भी जो उनका खुद का धन होता है वो भी उसमें लग जाता है। तो यहाँ पर असीमित दायित्व होता है उन साझेदारों का कि वह इन ऋणों का भुगतान करें। ठीक, हम आगे बढ़ते हैं सद्विश्वास। अब देखिए, जब दो या दो से अधिक लोग एक साथ काम करते हैं तो क्या होना चाहिए उनके बीच में? ट्रस्ट या सद्विश्वास होना चाहिए कि कोई भी निर्णय उस व्यवसाय के लिए लिया जाएगा या कुछ कार्य उस व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए किया जाएगा तो यह उचित होगा। तो उन जो सदस्य है या उन साझेदारों के मध्य क्या होना चाहिए? विश्वास बुलंद होना चाहिए या विश्वास की कमी नहीं होनी चाहिए। हम अगले सामान्य लक्षण की ओर बढ़ते हैं, वो है हित के हस्तांतरण पर प्रतिबंध। देखिए बच्चों, अब कोई साझेदारी का अनुबंध बना है, ठीक है, उसमें कोई साझेदार ये चाहता है कि वह हट करके अपने जो हित है वो किसी और को हस्तांतरित कर दे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसा तभी होगा जब उस व्यवसाय के बाकी साझेदार है वो इस हित के हस्तांतरण के लिए क्या हो जाएँगे, उसको हामी भर देंगे या उसके लिए रेडी हो जाएँगे, तभी ये हितों का हस्तांतरण पॉसिबल है, नहीं तो प्रतिबंधित होता है। उसके लिए भी पूरी लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत होती है। सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ के बाद ही हितों का हस्तांतरण सदस्यों की या बाकी साझेदारों की सहमति के बिना नहीं हो सकती। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला जो लक्षण है वो है पृथक अस्तित्व नहीं। किसी भी साझेदार का व्यवसाय के बिना पृथक जो अस्तित्व है नहीं है। साझेदार जो है वो उस फर्म या उस व्यवसाय के नाम से ही जाना जाता है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि कोई भी जो साझेदार है उसका फर्म या व्यवसाय से पृथक अस्तित्व नहीं है। तो बच्चों, इन लक्षणों को जब हम समझते हैं, वैधानिक और सामान्य लक्षण, इन दोनों लक्षणों को जानने के बाद अब हम यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि साझेदारी में क्या होता है, दो या दो से अधिक सदस्य होते हैं या साझेदार होते हैं जो कि क्या करते हैं, व्यवसाय के प्रबंध को चलाते हुए उनके दायित्वों को पूरी तरह से पूरा करते हैं और लाभ और हानि को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। तो बच्चों, यह हो गया अब साझेदारी की विशेषताएं। हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि साझेदारी का प्रकार क्या है।
जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, साझेदारी के जो हैं तीन प्रकार हैं, ठीक है। पहला प्रकार है सामान्य तथा सीमित साझेदारी, यानी जनरल एंड लिमिटेड पार्टनरशिप, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्रथम जो होता है वो सामान्य साझेदार होता है और दूसरा जो होता है वो विशिष्ट साझेदार होता है। जो सामान्य साझेदार होता है उसके जो दायित्व होते हैं वो असीमित होते हैं और जो विशिष्ट साझेदार होता है उसके जो दायित्व होते हैं वो सीमित होते हैं। उसी तरह अगर हम इसमें साझेदारी के दूसरे प्रकार को देखें तो कहता है कि ऐच्छिक तथा विशेष साझेदारी, यानी partnership at will and particular partnership. तो जब ऐच्छिक की बात कर रहे हैं हम, यानी हम बात कर रहे हैं पार्टनरशिप एट विल की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो उसका दायित्व होगा वो अनिश्चित काल के लिए होगा, क्योंकि वो स्वयं से कर रहा है, ठीक है, ऐच्छिक है। और यहीं पे अगर हम बात करते हैं विशेष साझेदारी की, यानी पर्टिकुलर पार्टनरशिप की, तो ये उनके दायित्व कहाँ तक वो समझते हैं या कहाँ तक पूरा करना चाहते हैं, जहाँ तक उनके विशेष उद्देश्य पूरे होते हैं तभी तक वो साझेदारी को आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। हम तीसरी बिंदु पर चलते हैं या तीसरे साझेदारी के प्रकार को देखते हैं। तीसरे साझेदारी का प्रकार है वैध तथा अवैध साझेदारी, लीगल एंड इलीगल पार्टनरशिप। बच्चों, जो भारतीय साझेदारी अधिनियम है उसके अंतर्गत कोई भी साझेदारी को जो है रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य नहीं है, ठीक है। लेकिन जो व्यवसायी अपने व्यवसाय में जब पार्टनर्स को इंक्लूड करते हैं या साझेदारों को जोड़ते हैं और उसका रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो यह क्या हो जाता है, वैध हो जाता है। ये जो साझेदारी हो जाती है वो वैध हो जाती है, जो कि इन फ्यूचर या भविष्य के लिए अच्छी होती है। अगर इसके विपरीत हम देखें तो कुछ ऐसी दशाएं होती हैं जो साझेदारी को अवैधानिक या गैर कानूनी बताती हैं। अब ये कौन-कौन सी दशाएं होंगी? अगर किसी भी व्यवसाय में साझेदारी की स्थापना का उद्देश्य अगर गैर कानूनी हो। दूसरा बिंदु अगर हम देखें तो साझेदारी का व्यवसाय सार्वजनिक नीति के विपरीत हो, मतलब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा ना कर रहा हो, साथ ही साथ उन सभी जो साझेदार हैं उनके हितों के बारे में ना सोचता हो, केवल एक व्यक्ति या एक इंडिविजुअल व्यक्ति के हित के बारे में सोचता हो। और कौन सी चीज़ अवैधानिक है या और कौन सी दशा अवैधानिक है? तीसरी जो दशा बता रही है वो है सदस्यों की संख्या। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए, सदस्यों की संख्या जो होनी चाहिए वो 20 से अधिक नहीं होनी चाहिए और बैंकों में दस से अधिक नहीं होनी चाहिए। और इसके अलावा जो अंतिम जो दशा है वो कहती है कि साझेदारी में अगर कोई शत्रु देश आ जाता है व्यवसाय करने के लिए तो यह भी एक अवैधानिक साझेदारी है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने साझेदारी के प्रकार को भी जान लिया। अब अब सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है कि साझेदार कौन हो सकते हैं? तो इसका बहुत ही सिंपल सा आंसर है कि साझेदार जो हो सकते हैं वो एक वयस्क होना चाहिए, मतलब उसकी जो एज होनी चाहिए या उम्र होनी चाहिए वो 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। दूसरी चीज़ क्या होनी चाहिए, वो दिवालिया घोषित ना होना चाहिए। तीसरी चीज़ क्या होना चाहिए, वो स्वस्थ मस्तिष्क का होना चाहिए, मतलब मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। और अंतिम चीज़ क्या होना चाहिए, वो जो शत्रु राष्ट्र से उसका कोई संबंध नहीं होना चाहिए। तो अगर कोई साझेदार है जिसमें ये चार लक्षण पाए जाते हैं तो बिल्कुल वो किसी व्यवसाय में साझेदार बन सकता है।